गुड इवनिंग छात्रों। kaksha 10 की एनसीईआरटी मैथ आप लोग पढ़ रहे हैं और आपका क्वेश्चन नंबर है 9। क्वेश्चन नंबर 8 तक हम पिछली क्लास में करवा चुके हैं, 9 नंबर आज आपको पढ़ाया जाएगा। ईमानदारी से देखना और क्लास को पूरा एंड तक देखना है। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या कहता है। कह रहा है कि एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया। ब्रूच का मतलब होता है गहना, ज्वेलरी, ठीक है, जो महिलाएं पहनती हैं, आपने देखा होगा ना सोने चांदी के आभूषण। तो यहाँ पर ब्रूच का मतलब गहना होता है, ज्वेलरी आप समझ लीजिए। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये गहना है, आपकी किताब में भी होगा, kaksha 10 में है तो आपकी एनसीईआरटी बुक एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर 9 में देखिए किताब में फिगर दिया है जिसका नाम है 12.12, 12.12, ये चित्र का नाम है, आकृति का, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। कह रहा है एक वृत्ताकार ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया है। ब्रूच का मतलब होता है गहना, ठीक है। तो एक वृत्त के आकार का क्या है, ब्रूच है, यानी गहना है, ज्वेलरी है, जिसे चांदी से बनाया गया है, यानी इसकी जो चारों तरफ सरकमफ्रेंस है वो क्या है, चांदी है, ठीक है, समझते जाना। और इसके अलावा इसमें 5 तार भी ऐसे लगाए गए हैं डायमीटर के रूप में, जैसे आपको दिख रहा है, पहले एक, ये दो, और ये आपका 3, और ये 4, और ये एक 5, ये भी लगाया गया जो मैंने अभी खींचा, ध्यान देना, ठीक है। ब्रूच को चांदी के तार से बनाया गया है जिसका व्यास 35 एम एम है, यानी इस तार का जो व्यास है क्या है, 35 एम एम है। तार को वृत्त के 5 व्यासों को बनाने में भी प्रयुक्त किया गया है, यानी इस 5 एम एम के वायर को जो चारों तरफ खींचा गया है इससे इसके व्यास को भी बनाया गया है, ठीक है, समझ रहे हो ना। जो उसे 10 बराबर त्रिज्यखंडों में विभाजित करता है, जैसा कि आकृति 12.12 में दर्शाया गया है। तो ज्ञात कीजिए, पहला, कुल वांछित चांदी के तार की लंबाई ज्ञात कीजिए, यानी जितने चांदी के तार प्रयोग हुआ है चारों तरफ में या इस डायमीटर में, वो सारे चांदी के तार का क्या करना है, लंबाई निकालना है। देखो भैया इसमें दो चीज है, तार का यूज दो जगह हुआ है, एक तो चारों तरफ हुआ है सर्कुलर में, यानी क्या बन रहा है ये आपका जो ये आ, क्या बात करें इसे, पर परिधि ना, परिधि में यूज हुआ है, एक व्यास में यूज हुआ है। तो इसको करने के लिए एक मास्टर फार्मूला लगाएंगे जिससे दोनों आ जाए। लिखो length of the wire, length of the wire, या फिर इसे हिंदी में क्या लिखोगे, हिंदी में क्या लिखोगे, चांदी के तार की कुल लंबाई बराबर। देखो बाबू, टोटल जो चारों तरफ घूमा हुआ है उसे परिधि बोलते हैं, उसके लिए आप 2 पाई आर लगा दोगे और प्लस जो ये आपके व्यास में यूज़ हुए हैं, इसके लिए आप एक काम करो, पाँच बार डायमीटर को जोड़ दो, फाइव डी, ठीक है, इसी में आ जाएगा सब क्लियर। तो चलो मान रख देते हैं सभी जितने भी दिए गए हैं। टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान यानी त्रिज्या, त्रिज्या मीन्स रेडियस आपका कितना दिया है, पैंतीस बटे दो। क्यों? क्योंकि कह रहा है इसका डायमीटर थर्टी फाइव है, ये जो लाइनें खींची गई हैं ये थर्टी फाइव है, याद रखना, यहाँ पर डी इक्वल थर्टी फाइव दिया है, ठीक है बाबू। तो ये थर्टी फाइव अपान टू हो जाएगा त्रिज्या, क्योंकि व्यास की आधी होती है, ठीक है, plus five into D, D का मतलब आपका वही व्यास। इनको सबको आप हल कर लेंगे। देखिए ये कट जाएगा सात से, तो सात पचा पैंतीस, ये आपका दो से दो कैंसिल हो जाएगा। अब नीचे कुछ कैंसिल होने वाला बच नहीं रहा है, ये 110 हो जाएगा, ये पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह एक अठारह, फाइनल में दो सौ पचासी आ जाएगा। चूंकि हमें वायर की क्या करना था, लंबाई निकालना था, और इसमें अगर ध्यान दो तो एम एम में दिया गया है, मिलीमीटर में दिया गया वायर व्यास वगैरह देखो, तो ये आंसर भी एम एम में आएगा, ठीक है। यानी टोटल जो तार की लंबाई है वो दो सौ पचासी मिलीमीटर आएगी एम एम, ठीक है। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलिए आगे बढ़ें, नेक्स्ट। इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, लेना चाहो जल्दी से, हल हो गया। बहुत ही आसान है, सिंपल सा है, सिर्फ आपको समझ के चलना है बस, ठीक है। लेकिन इसका भी दूसरा पार्ट भी है बाबू, हटाना नहीं। सेकंड पार्ट देखो, इसका सेकंड पार्ट क्या कहता है, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं, थोड़ा लंबा है। सेकंड पार्ट इसका कह रहा कि ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी ब्रूच में जो सेक्टर बन रहे हैं प्रत्येक पार्ट, उनका एरिया भी निकालना है। भैया ये पांच ब्रूच थे ना, ये पांच लाइनें थे, इनसे दस पार्ट बन रहे हैं, चाहे इनको गिन लो, एक दो तीन ऐसे गिनो, चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितने बन रहे हैं ये टोटल टेन बन रहे हैं। इन सब का एरिया निकालना है। इन सब का एरिया निकालने के लिए क्या करोगे पता है? देखो पहले तो ये समझो कि अगर हम टोटल एंगल की बात करें चारों तरफ तो कितने का बनेगा, 360 का बनेगा, 360 का बनेगा ना। अगर हम 360 को 10 से डिवाइड कर दें तो इसका मतलब प्रत्येक जो कोण है वो 36 डिग्री का बनेगा। बोलो बनेगा कि नहीं भाई? टोटल अगर हम एक बार ऐसे घुमा दिए तो मतलब 360 का कोण बन गया ना, 360 का। अगर इसे हम 10 से डिवाइड करें, चूंकि ये 10 पार्ट में बंट रहा है, तो एक कोण 36 अंश का बनेगा। यानी ये प्रत्येक एंगल इस पे कितने का बनेगा बाबू, 36 का बनेगा, है ना। तो अब नीचे आप यहाँ पे लिख सकते हो, सूत्र लगा सकते हो जो अभी तक आप पढ़ते आए हो। लिखो एंगल ऑफ ईच सेक्टर। जो छात्र इंट्रोडक्शन पार्ट नहीं देखे हैं इस अध्याय का, उनको समझ में नहीं आएगा। हिंदी में भी अभी मैं बोल दूंगा, लिख लो एंगल ऑफ ईच सेक्टर।
हिंदी वाले लिख लें, ब्रूच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर, ठीक है? तो थीटा अपान थ्री सिक्सटी इंटू परिधि का सूत्र लगा दोगे आपका जो क्षेत्रफल का ना, तो क्या हो जाएगा, वृत्त के क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। थीटा का मान रख दो बाबू, थीटा का मान छत्तीस अंश और ये तीन सौ साठ इंटू बाईस बटा सात इंटू आर, आर का मान यहाँ पर पैंतीस बटा दो, क्यों पैंतीस बटा दो ही तो दिया है ना, बस हल कर लीजिए, इनको सिंप्लीफाई करेंगे टेन आएगा, दो से काट दीजिए ग्यारह आएगा, ये दो पंचे दस, पाँच से काट दीजिए पाँच सते पैंतीस। मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है इसमें क्या, क्यों भाई, बाईस बटा सात तो मैंने रखा था। अच्छा गड़बड़ ये है कि ये आर का स्क्वायर है बाबू, तो ये थर्टी फाइव अपान टू ये दो बार रहेगा, एक ही बार नहीं रहेगा। इन सबका आपस में मल्टीपल कर लीजिए, देखिए कितना आ रहा है, एक बार करिए, हाँ देखिए, देखिए इसमें जो कुछ था वो सब कट पिट गया, जो एक बच रहा है वो भी कट जाएगा, ठीक है। कौन सा है ये, सेवन से सेवन भी डिवाइड हो जाएगा बाबू, दो का दो में गुणा कर लोगे ग्यारह का पैंतीस में, तो ये आपका ग्यारह पच्चे पचपन, ग्यारह तीन तैंतीस पाँच अड़तीस, यानी तीन सौ पचासी बटा चार। अगर इसमें डेसिमल में बदलोगे तब भी कोई मतलब नहीं निकलेगा, हमें एरिया निकालना था, यही एरिया हो जाएगा एम एम का स्क्वायर, एम एम इसलिए क्योंकि हमें डायमीटर एम एम में दिया गया है, ठीक है। इस तरह से आपका नाइन नंबर क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर बताइए। हम छोटी-छोटी क्लासें इस समय आपको दे रहे हैं, हमारी कोशिश है हम आपको एक-एक घंटे की क्लास देंगे, लेकिन आप साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो बाबू, ठीक है। नहीं समझ में आया कमेंट करो, बताएंगे। क्वेश्चन बहुत आसान है, एक बार मैं फिर से पूरा बता देता हूँ, सुन लो। कह रहा है कि एक वृत्त आकार का ब्रूच है, ब्रूच का मतलब चांदी का गहना बना है, ठीक है बाबू। गहना देखो जो महिलाएं पहनती हैं, चाहे वो आ, कान में हो, नाक में या फिर गले में, बहुत सारे गहना बहुत तरह के होते हैं। आप किसी ज्वेलरी या जिसे कहते हैं सोनार की दुकान पे जाओ, वहां पे देख लोगे, ठीक है। या आपके घर में मम्मी पापा भाभी अभी रखी होंगी तो मांग के देख लो, हम्म समझ रहे हो। तो उसमें क्या है, ऐसे गोल गोल बना है, चित्र में देख रहे हो, किताब में भी बना है। चारों तरफ जो लगा ये चांदी लगा है बाबू, ठीक है, चांदी का तार। और इसमें जो ऐसे ऐसे लगे वो भी क्या है, चांदी के तार लगे हैं। तो कह रहा है कि पहले तो कुल तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो इसमें दस छड़ी लगी हैं, एक बार बात करें तो ये दस छड़ी ऐसे ऐसे लगी हैं, इनको भी हमें निकालना है और जो चारों तरफ घूमा है वो भी। तो चारों तरफ के लिए हम वृत्त का परिधि निकालते हैं, चूंकि ये वृत्ताकार बना है, और इसको भी निकालना है चूंकि सब चारों तरफ से, इसलिए क्या करेंगे, इसलिए भैया बाबू हम पांच बार इसमें अभी उसको क्या करेंगे, व्यास को जोड़ देंगे, जो मैंने अभी किया था। हाँ, ये हो गया पहला आपका आंसर हो गया फाइनल।
बस हो गया फाइनल। उसके बाद दूसरा वाला नीचे क्या कह रहा है, ब्रुच के प्रत्येक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी ये जितने भी आ, ये सेक्टर खींचने के बाद जो ये पार्ट बने थे, इनके सबके क्या करना था, अलग अलग एरिया भी निकालना था। एरिया निकालना बहुत आसान है, क्योंकि टोटल जो कोण है 360 का बन रहा है, तो अगर हम एक का निकालेंगे, 10 खंड हुए थे तो 360 बटे छत्तीस करोगे 10 आएगा, यानी सॉरी क्या करोगे, 360 को छत दस से भाग करोगे ना, छत्तीस आएगा, छत्तीस आएगा, यानी प्रत्येक कोण छत्तीस छत्तीस के बने हैं, थीटा का मान आपको मिल गया। और फिर आप सेक्टर वाला जो इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़े हैं उनको मालूम है, अगर किसी भी वृत्त का सेक्टर निकालते हैं, उसका एरिया, उसका आ, वो सरकमफ्रेंस वगैरह सब सूत्र आप जानते हो, इसको लगा दिया, आ गया, ये भी आंसर आ गया। ठीक है, कोशिश करोगे सब होगा। मिलते हैं फिर अगली क्लास में। जय हिंद साथियों।